हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है gadgets Era यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं boat stone 1200F के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बात करें इसके बॉक्स की, तो इसके बॉक्स पे आपको चारों तरफ इसकी इमेज देखने को मिलेगी और इस स्पीकर से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। बॉक्स के अंदर आपको स्पीकर के अलावा कुछ डॉक्यूमेंटेशंस देखने को मिलते हैं, जिसके साथ आपको type A to C cable दिया गया है और इसी के साथ आपको ऑक्स केबल दिया गया है और लास्ट में आपको एक शोल्डर स्ट्रैप दिया गया है, जिसकी क्वालिटी आपको अच्छी देखने को मिलती है। अब बात करें स्पीकर की, तो आपको कुछ इस तरह का स्पीकर देखने को मिलता है। इसके ऊपर साइड आपको पावर ऑन ऑफ बटन दिया गया है और इसके दोनों साइड आपको शोल्डर स्ट्रिप लगाने के लिए जगह दिया गया है और इसके फ्रंट साइड पे आपको कुछ बटन्स दिए गए हैं, जिसके जरिए आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं। और उसी के ठीक नीचे आपको बैटरी इंडिकेटर दिया गया है, जिससे आपको बैटरी लेवल का पता चलता रहेगा। और इसके पीछे साइड आपको सारे पोर्ट दिए गए हैं। इस स्पीकर के पोर्ट्स में आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है, जिसके जरिए इसे आप चार्ज कर सकते हैं। जिसके ठीक नीचे आपको U S B A port दिया गया है, जिसके जरिए आप इसमें पेन ड्राइव भी लगा सकते हैं। और इसके ठीक बगल में आपको ऑक्स केबल लगाने के लिए पोर्ट दिया गया है। इसके नीचे साइड आपको रबड़ के स्टैंड दिए गए हैं, जिसके सहारे यह स्पीकर किसी टेबल पर आसानी से टिक जाता है। और इस स्पीकर के दोनों साइड आपको आरजीबी लाइटिंग देखने को मिलती है, जिसके बीच में आपको boat का लोगो देखने को मिलता है। अब बात करें इस स्पीकर के फ़ीचर्स की, तो इसमें आपको 14 वाट के स्पीकर दिए गए हैं और यह स्पीकर ब्लूटूथ 5.0 को सपोर्ट करता है। इसमें आपको एफएम रेडियो का भी सपोर्ट दिया गया है, जिससे आप इसमें रेडियो का भी आनंद ले सकते हैं। इसी के साथ आपको गूगल असिस्टेंट का भी इसमें सपोर्ट दिया गया है और इसके लिए आपको एक डेडिकेटेड बटन दिया गया है, जिससे क्लिक कर कर आप डायरेक्ट गूगल असिस्टेंट को एक्टिवेट कर सकते हैं। और यह speaker I P X seven water proofing के साथ आता है। थोड़ा बहुत पानी पड़ने पर यह स्पीकर ख़राब नहीं होगा। और यदि आपके पास इस तरह के दो स्पीकर हैं तो इसमें टी डब्ल्यू एस का भी सपोर्ट दिया गया है, जिसके ज़रिए आप दोनों स्पीकर को एक साथ कनेक्ट करके म्यूज़िक का आनंद ले सकते हैं। इस स्पीकर में आपको आर जी बी लाइट का भी सपोर्ट दिया गया है, जिसे आप मोड के बटन को कुछ देर दबाकर ऑन या ऑफ भी कर सकते हैं। बात करें इसकी कनेक्टिविटी की, तो इसमें आपको ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट दिया गया है, जिसके ज़रिए आप इसे किसी भी स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में भी ब्लूटूथ है, आप उससे इसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास स्मार्ट टीवी है तो ये डायरेक्टली ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएगा, या फिर आप इसे ऑक्स केबल के ज़रिए भी कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए जल्दी से इसका एक साउंड टेस्ट कर लेते हैं।
जैसा कि आपने सुना, इसके वॉइस लाउड है और क्लियर भी है और इसमें आपको बेस भी अच्छा देखने को मिलता है। अब बात करें इसकी बैटरी लाइफ की। अगर आप इस स्पीकर को आरजीबी लाइट के साथ यूज़ करते हैं तो इसमें आपको छः से सात घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। और अगर आप इसे बिना आरजीबी लाइट के यूज़ करते हैं तो आपको आठ से नौ घंटे तक का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। और किसी भी स्पीकर का बैटरी बैकअप उसके वॉल्यूम लेवल पर भी निर्भर करता है। अगर आप इसे फुल वॉल्यूम पर यूज़ करते हैं तो हो सकता है इसकी बैटरी थोड़ा जल्दी डाउन हो सकती है। और आप इसे 50 परसेंट पे यूज़ करेंगे तो हो सकता है यह स्पीकर आपको 9 घंटे से भी ज़्यादा का बैटरी बैकअप दे दे। अब बात करें इसकी प्राइस की तो यह स्पीकर आपको फ्लिपकार्ट पर तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का देखने को मिलता है। अगर आप इसे किसी ऑफ़र में लेंगे तो यह आपको दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक का भी पड़ सकता है। और जिस प्राइस रेंज में स्पीकर आता है, उस प्राइस रेंज के हिसाब से आपको उसमें फ़ीचर्स और साउंड क्वालिटी अच्छी देखने को मिलती है। इसे आप किसी भी मीडियम साइज़ के हॉल में या किसी छोटे पार्टी में आराम से यूज़ कर सकते हैं। या फिर अगर आप म्यूज़िक सुनते हैं या फिर मूवीज़ देखते हैं, उसमें भी आपको अच्छा एक्सपीरियंस प्रदान कर देगा।
दोस्तों, बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको भी गैजेट से रिलेटेड वीडियो पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपका इस स्पीकर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट में ज़रूर पूछें।